नमस्कार, मैं हूँ गीता शर्मा, रेकी ग्रैंड मास्टर, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का, आज का हमारा टॉपिक है बेनेफिट्स ओफ रेकी, जी हाँ, रेकी के लाव। आज हम जानेंगे क्या रेकी द्वारा आप शारेरेक रोगों से छुटकारा पा सकते हैं, क्या रेकी आपके दिमागी संतुलन में मददगार साबित हो सकती है, क्या रेकी आपको अध्यात्मिक बनाने में मदद कर सकती है, क्या रेकी से आप बहुतिक जीवन के सुख नहीं हो सकता यानि रेकी द्वारा सब संभव है आज मैं आपको बताऊंगी कि रेकी द्वारा आप किन समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं वह चाहिए शारेरिक हो या आपका अशांत मन आपकी भावनाई हो या आपकी अध्यात्म से जुड़ने की प्यास जैसा कि रेकी आप सब जानते हैं कि रेकी का दूसरा नाम उर्जा है और यह शक्ति हमारे अंदर, हमारे आसपास, पूरे ब्रह्मान में मौजूद है और इस उर्जा के दो ही रूप हैं सकरात्मक और नकरात्मक जैसे सुक, दुख, दिन और रात, खुशी और गम आईए जानते हैं रेकी से होने वाले शारेरिक लाप रेकी प्राक्रितिक रूप से आपके शरीर के सारे दोशों को दूर करती है रेकी उप्चार से हृदे रोग, कैंसर, अस्ती भंक यानि हड़ी का तूटना, ठकान, अनिद्रा, सिर्दर्द, अस्तमा, चर्म रोग, पत्री, साइनस, गठिया, ब्लेट प्रेशर, शुगर, दमा, बहुत सी बिमारियों का इलाज संबव है किसी भी प्रकार की शारिरिक कष्ट रेकी से दूर किया जा सकता है, वह भी बिना किसी नुकसान के ये स्वभाविक रूप से आपके शरीर के विशाले पदार्थ यानि टॉक्सिन्स को बाहर निकालती है किसी भी प्रकार की दवा कीमो थेरिपी, सर्जरी के खुब प्रभाव को कम करती है रेकी आपके शरीर में रक्त संचार की प्रक्रिया को ठीक रखती है जिससे आपकी शारिरिक उर्जा और क्षमता में व्रिद्धी होती है और आप अपनी दिन चर्या बेतर बना सकते है रेकी मांसिक तनाव की स्थर को भी कम करती है जिससे आपको आराम महसूस होता है मनोदशा या मूड बदलना काफी हद तक उदासी और चिंता से जुड़ा है रेकी से पुरी तरह मूड बदला जा सकता है जब एक बार आपकी मनोदशा बेतर होने लगती है तो आपकी चिंताएं भी दूर होने लगती है साथ ही साथ आपका गुसा और चिर्चड़ा पन दूर करने में रेकी से मदद मिलती है इतना ही नहीं यह उर्चा आपकी इम्यून सिस्टम को भी मजबूत करती है जिससे आपको शारिरिक रोग होने का कोई भय नहीं रहता रेकी हर उम्र के लिए लापकारी है नवजाद शिशू से लेकर बज़ुर्ग तक हर उम्र के लोग इस उपचार का लाब उठा सकते हैं यहां तक की पेड़ पौधे पालतु जानवरों को भी रेकी से फाइदा पहुँचता है इसके साथ ही रेकी से कोई नुकसान नहीं होता रेकी त्वारा भविश्य की समस्याओं से भी बचाव हो सकता है हाला कि रेकी का इस्तमाल वर्तमान की शारीरिक, मानसिक और भावनात्मक समस्याओं को ठीक करने के लिए किया जाता है लेकिन रेकी से अतीत के ऐसे दुखों या समस्याओं का भी समधान किया जा सकता है जो आपके विकास में बाधा डाल रही हो या आपके शरीर, मन और आत्मा को प्रभावित कर रही हो उपचार का ये रूप भविश्य में होने वाली समस्याओं का भी बचाव कर सकता है रेकी के सारे स्तर का अनुभव कर चुके उपचार को ने यह माना है कि रेकी से भविश्य में आने वाली समस्याओं का बचाव भी मुम्किन है आज के लिए बस इतना ही